संधान All Gujarat Integrated Classroom सेटलाइट ना माध्यम थी जोड थी कड़ी एटले संधान नमस्कार विद्यार्थ मित्रो आपने 22 एगना माध्यमे गया सुम्मारे अने एब पुर्वे आपना गुजरातनु जे ग्रामीन लोक साहित्य जे तेनी विभावना, तेनी लाक्षानिक्ता तेनी व्याख्या, तेना प्रकारो वगेरे विशेग विद्वानु पाशे थी अभ्यास आप्णे कहिरो विद्यार्थी मित्रो आजे आज धाराने आगर धपावता आपनु गुजरातनु जे ग्रामीन लोक साहित्य जे एना विशेख नहीं परन्तु आपना गुजरातना जे आदिवासी लोक साहित्य जे आदिवासी समाज जे अने एनू जे लोक साहित्य जे एना विशयक आपने वार्तालाप करीशूं। मित्रो आपना आनंदनी वाद ए जे के आपना आदिवासी लोक साहित्य विशयक आपनी साथे वार्तालाप करवा माटे। आ धाराना बे विद्वानों डोक्टर हसु यागनिक अने डोक्टर भगवांदास पटेल आपड़ी साथे उपस्थित छे। डोक्टर हसु यागनिक नो परिचे यापू तो डोक्टर हसु भाई गुजरात सरकार नी अंदर विवित कोलेजों मां खासकरीने गुजरात कोलेज मां तेमने अधार वर्ष सुधी अध्यापक तरिके नी सेवा आपी छे। आसाथे तेमने गुजरात साहित्य अकादमी ना महा मात्र तरिके सोड वर्ष सुधी सेवा आपी छे। छेला दशेक वर्ष थी तेवो युजीसी नी विविद स्टाफ कोलेजु तथा IAS ट्रेनिंग सेंटर मां मध्यकालीन गुजराती साहित्य अने लोक साहित्य ना विवेचन, लोक साहित्य नुँ संसोधन, संपादन, संत साहित्य अने संगीत वगेरे विशयक 150 जेटला पुस्तको अपने प्राप्त थाई जे। ताजे तरमाज एमना तरप थी गुजरात ना आदिवासी लोक साहित्य पर नो विगत पूर्ण इतियास अने मध्यकालीन गुजराती साहित्य प्रवाह अने स्वरूक विशयक नवाज अभिगम्ती लखायल पुस्तको आपने प्राप्त थाई आ जे। विविद युनिवर्शिटियों मा एमना आ लोक विद्याना अने लोक साहित्यना पुस्तको अभ्यासक्रम मां मुकायला जे, जे आप सव जा जो एमना आ महामुला कार्य थी प्रसंद थाई अपड़ी गुजरात सरकार अने विवित संस्था होए तेमने विवित प्रकार ना एवोड आई पाछे जेमके लंडन गुजराती साहित्य अकादमी फेलोशिप, सकाईलार्क एवोड, मेघानी लाइफ एचिवमेंट एवोड हेम चंद्राचारी एवोड अने कवी काग एवोड एमने प्राप्त थाया छे आवा मध्यकालीन गुजराती साहित्य ना अभ्यासु विद्वान, लोक साहित्य ना संशोदक, संपादक, अभ्यासु विद्वान, संगित, शास्त्री एवा हसुभय ने सांभणवा एक आप प्राप्तर हसु यागनिक लोक साहित्य तो रेच छे, पन परंपरा थी आ लोक साहित्य ए आदिवासियों नी कंट परंपरा माथी उत्री आभ्यों अले आपने जे लोक साहित्यनी परंपरा शे ये कंट्रस्थ परंपरा शे कंट्रस्थ परंपरा मां मुक्य बे प्रकारो जोवा मले शे एमां केटली कविक क्रुत क्रुतियों नी पन कंट्थ परंपरा शे नर्षी, मीरा, वगेरे, आपने लोकों ए कंटनी परंपराती पन जीवता राख्या, आने बिजिये भी परंपरा शे के जैना करता, कोई आपने जानताने दिला अगनात कर्तु क्षेम नहीं, पैने नू कर्तुत्वनू आरोपन आपने लोकों पर करिये शे, लोक्ति परंपर मा घडायलू शे, एम कहिए शे, कोई ना एक व्यक्तित्वनी मुद्रा नाथी, और लोकतत्व जेमा परबढ शे, एवी कृति ने आपने लोक साहितिये कहिए, जेले आरी ते लोक साहितिये, और आदी वासि लोक साहितिये, ए तात्विक्रिते, एकज रुख्षनी बेश प्राखाव शे पंड एमा बेज जे छे ए मुख्य श्रोत नो शे एले ग्रामीन श्रोत माथी जे सहित्य मलू अने आदिवासी सहित्य माथी खंटपरवानू जे लोग सहित्य मलू ए तात्वीक रित्ते बिन्न शे एवो खयाल ए मनका नू ज्यारे 5000 जटली रिचना ओगनू विश्राई प्रामाणे साथ ग्रंथो माँ में विवाजन करू त्यारे द्रुष्टी माँ आविऊ जेम जेम एके क्रुती तपास तो अगयो तेम तेम लागिऊं के आ आखी आदिवासी कंटपरवरंपरामा आवता लोग सहित्य नी ओड़क जुदी छे एटले ब्रुहत क भाषाज जुदी छेओ न थी पर तू भाषा नी संस्कूरती भाषा साथे संस्कूरती जोडायली चे ए आखी जुदी छे है आपनुक मोटा भगणू ग्रामी गुज्राती लोग सहित्य और गुज्रात नी बिन्न बिन्न लोग बोल यो मा छे अन्न आदिवासी जे लोक साही त्या छे ए भीली औने भीली कूल नी बिजी पेचेक चोतरी कोकणा सुधी नी विवीद बोलियों मां छे एले पार्ट आनों तो भेच चेच पंड सौथी मोट्टों बेदे शे के साबर काठा बनाज काठा ती शरू करीने आपने येम आगल जिता जी ये तो ए चेक दक्षिन सुधी पूत्ता सुधी मां जे साबर काठा बनाज काठा ना आदिवासी योशे ए लोकोनों सिबा समन राजस्तान साथे छे राजस्तान साथे जोडनारी कडी ये अपड़ा डूंगरी भील गराश्या भील ए ए लोको शे और पशी आगड जदा पंज महाल अपगेर मां उत्रिये तो मध्यप्रदेश नी जे गीतोनी परंपरा शे रुतु गीतोनी एनी एसर वधार जोवा मडे शे दक्षिन तरफ जे ए तो महाराश्ट्री प्राकृत ना क्षत्र माविये शे शितानों पवाडो ए आपन त्यां आदिवासियों मां मडे शे एला आ रिते आखु जे बोल्डर पर गुजरात नी सिमा पर शे तो गुजरात नुँ राजस्थान, मध्यप्रदेश औने महाराश्ट्र आ त्रण पलोष ना राजियों साथे जे आदान प्रदान थेऊं एनी मुख्यकडी ए आपनु आदिवासी साहित ये शे एक पेलूतर य आपनु ए आखा स्टेटस नो भेड़ छे, स्टेटस नो ए रिते क्या आदिवासीयों नी आजादी पूर्विये नी चेक प्राचीन कार्थी ये आजादी प्राप्ते करीतियां सुधी सब्जेक्ट तु नन ए प्रकानी परिश्थी दियाती, एले एने कोई राजिये, आजादी प्राप्ताना नागरिक नो तागणा, एलो परिणा में हावियू, कि आपने ग्रामीन समादने नागरिक समाज ने जे एक कुटूम नुपेलू सरक्षन, गिनाती ना गोल्ड नू सरक्षन, समाज नू सरक्षन, ग्राम ना परिवेश्थनू समाख्षन, एना और राष्ट्रनू, काईदानू और अनू सरक्षन नू, ये अपने उपलब दातू, ए बद्दाज लाप थी आ समाज वन्ची ततो, कि धेवेर सब्जेक्टू नन, परिणा में आवियू, कि ए लोकोंने पोतानो समाज, पोतानो सब्रक्षन, पोतानी रिते, जे चरेतरू जटलू जनी भगवान्दा से विगता पीशे, ए पती जावी, तो एना मुड मा आ एनी परिस्ति दीशे, दाकरते के खुन नो, बड़लो खुन, ए एक व्यक्ति नू खुन थाए, तो ए व्यक्ति नू वेर नहीं, एक आखा समाज नू वेर ए आमा थी, अना त्रिजू, द जे नागरीक ग्रामीनी शे, एना करता आदिवासियोंनी केटलाक प्रमार मा वनोपजी मीशे, क्रुश्री शे, ए अलप शे, के अलप प्रमार मा श्रिकार शे, एपन लगबद लुपत शे, वननी संपत्ति पन उच्छी सती गई शे, आजी विकाहोंनी साथे परम परागत रिते जे संक्राय लोतूं, जुदू शे, आम त्यात्विक रिते ए आदिवासियोंनी ओलक आखी जुदी पड़े शे, ए आदिवासियोंनू साहित्य पशी में विचार मुक्यों, के आ ग्रामीना श्रोतना साहित्य थी जुदू पाड़ू जोई है, अने आपना मुर्दे विद्वान, डॉक्टर भायनी साहिबे, एने अनुम्हों नाप्यूं, का वाद साची शे, एले मनका मां जे आदिवासि रच्नाओ हती, ए लगबग ओगलीस लोकोये भेगी करली हती, ए रच्नाओ नू आखु अलग संपादन कर्यूं, आपना सत भागी है, ए समये मनका न पहला संपादक, उमाशन कर जोश्री हता, और एमने आदिवासि लोक साहित्यानी परंपरा थी, ए पूरा एना सामर्तिरती, आपना मुर्धन्यकवी परिचित हता, एले पेडला मांका मांज, एमने आदिवासि साहित्या पर ध्यान केद्रित करूं, और चौद मनका सुधी 23 वर्ष्ट सुधी, जे रिष्टनाओ आवी, एमा 99 जटला लेखको ए, आकी चरस्रीते काम करूं, सोथी मोट्र मोटू परिणाम एमा एम मलू, के शंकरभाई तडवी, और रेवाबेन तडवी, एना जेवा आदिवासि विस्ताना लोके आपियूं, अले शंकरभाई तड को आपिया शे, जेना विश्रे वीगते में, एमार ग्रिंत मां सामगरी शाते वाद करी शे, तो अध्यापक मित्रों ने, अने शात्प्रों ने, खास ध्यान पर लावाजी बाबते शे, के आद तडवी दंपति ये, जे संखेडा विस्तार नी, तडवी विस्तार नी कुर पर आपिछे, एच सी, पीअट्डी माटे नो, एक सक्षम, के ए जमाला मा, फोकलोर नी दुरुष्टिये, भाषा की ये दुरुष्टिये, समाज नी दुरुष्टिये, के कितला स्वरूपो, के कितला प्रकारों आप्याशे, ए पशीना बिजा सिमा चंद नुरूप, आचारिय, जेमने ग्रामीन नी करता विशेश वजन, आदिवासी परंपरा नी कथाओ आपी, और फोकलोरिक अधियान साथे बार्षा की अधियान आप्यूं, और फोकलोर ना, शांती भाष्टिये आप्यूं, एका खो, अनुबंद आदिवासी नाँ प्राक्रुष्टिय टो, एक डोक्टर भायानी ए, भाळानो वड, एक वारता मा बता व प अनुब अनुसंदान, पशि मारशन स्रोधन मा, कर साथ सी आई, तो आरां शोपानी जे वारता शे, यथियान, आप्यों, प्रुष्टिये जे राम्ता कहाँ आपी, तो एमाअपणे एक तला काउश्त जहिं श्रुत ना आपने जूए एशी तो जहिंटों नो प्रवास मार्ज एतों साधों नो आबदा डिश्ट्रिक माथी पसाड़ तो परिणा में आबदा जहिं शाहितिय मा केटलू कादिवासी नो आवियू और जहिं श्रुत नो तूं आमाथ यावियू। अबादा संस्रतों नों अटला महत वाना शे है और पशीनों तो स्रिमास तंब नहीं पर मारी दृष्टी एक प्रकार नी दिवादान दीजे हूँ काम ए भगवंदास पोटेल नू थे हूँ कि चार महा कावी आवया और इना चार भगवंदास ना लक्षणों जड़ाएंव हुए तो एरी दाफिश रगूं कि कोई प्रकार ना बायस वगर फोक फोकलोर नों अभ्यास करो त्यारे तमें तमारा सांस्कूर्थिक बायस तमारा भाष्णों बायस तमारा एथिक्स और मोरोल्स आब दू एक बाजू मुकू जो ये ए बदू ज अमुक समय साथ से संक्र पहलू शे एक निजमाना मुकूर सुधार स्वच्छ अरिसा जो मन लईने आको एनिपास से जवू जो ये एना समझवानों परहतना करो जो ये तो एक कोईपन जातना बायस वगर पोताना गुरुहित वगर एने आ आको साहित्यने एबने आपनी पास मुकी आपियू और च आपनी विश्रेश भीगत आपतो नाती एना आपनी बे फोके पिक आपने मनिय चेकु गुजरात मा फोके पिक नाती हेम चंद्राचारिये एमना काव्यानु शाषिन मां लख्यो शे ग्राम भाशायाम ग्राम भाशामा आ परंपरा छे कांके ये बक्ते जूरती ये ती और आपने पाशी चेक आपने ओग्रिश भाशासी मां डोक्र भग्वंदा साप्यूं त्यार आपने जोईूं और त्रिजू महतों नूं एमनी पासे थी आ सव अभ्यासियों क्षात्रों शिख्वानी बाबते शे के एमने एक पांट पर्याय मीमान साके शब्द ए आपनो पो जे फोक्लोर वस्तोय वी शे जिफसी नी बाद करो तमे रबारी नी बाद करो भरवार नी बाद करो मियाना नी बाद करो काठी नी बाद करो तो ए एतनीक गुरूप शे ए एतनीक गुरूप नी जे आजी विका शे एननी जे पास्रा शे एनी जे बोली शे एना पोथाना ए अपने तपास्वू जोई ए अधिवासी नों कोंश्रेप्ट शूशे केटली जाती ओशे ए विश्रेश विगत में मारात आजेर्दन ना ग्रंथ मा आपी ए आधिवासी साहित्यनों इतियास एमा ए समग्र रूप मा पेलला आधिवासी केटली 25 जाती वासी और एमा जुदी जुदी आधे जे पेटा जाती ओवी केवरी तशित्मा ओवी ट्राइबल लेट लशूँ एना मुलमा ट्रिबस अट्रन जाती ओ जे रोम ना सर्दार हो हता एमा थी आवयो पशे नी विवावना केम बडलाई गुजरात मा केम काम थयू और जे श्तम्नी वाद करी अते आर ौधि आपना सोधि उनवर्सितिह शुदी, आपणा अध्यापको सोधि अपना शात्रऊ हो सोधि और जे बी गुजरात साहीतिय अकेडेमि मुट आफ मुटो काम होई तो विद्यापीट और गुजरात साहीतिय अकेडेमिनु शे और त्रीजु आपणु चेज़ी जुद नवी विश्तरती शाखा एटले आपनो आदिवासी लोक साहित्य छे और ए आदिवासी लोक साहित्य ने आपने कहुं ए आ आटली विभावना सुधी आव्या छिये और आपनो अभ्यास हजी आदिश्रामा अगड वद्वो जोईए बहुशरस दॉक्टर असुयागनी के आपनी सामे ग्रामील लोक साहित्य और आदिवासी लोक साहित्य ये बन्ने वच्चे ना भेदा भेद ये बन्ने नी आगवी विशेश्ताव सुझे तेमा जे आदिवासी लोक साहित्य नो आखो इदियास ये आपनी सामे मूखी आईप मित्रो आजे आदिवासी लोक साहित्य ना आवाज उंडा बिजा अभियासु डोक्टर भगवांदास पटेल पान अत्रे उपस धेच्छे। पोतानु समग्र जीवन भगवांदास पटेले एमनु पोतानु समग्र जीवन आदिवासी लोक समाज ने एमने समर्पित कहीरू छे। ये बिवो केशट्ष नी अंदर एमने आ आदिवासी लोक साहित्य ने ध्वनिमत्रित्तो करीली दू। पां एमने पुस्तक रूप आपपा माटे एमनी पासे कोई एवी आर्थिक विवस्था नो दी। परन्तु हिम्मत हाईरा वगर एमने आ धन आ लोक साहित्य आपणा सव सुधी पहुचे एमाटे एमने पोतानू खेतर वेंची अने ए पुस्तको नू स्वरूप आ साहित्य ने आईपूं। जेना फल्स्वरूपे आपनने लिला मोरियाथी मांडी राठोर वार्ता, गुजरात नो अरेलो तोडी राणी नी वार्ता, रुपार रोणी नी वार्ता, रोम सित्मानी वार्ता, भिलोनु भारत वगेरे जेवा देश अने दुन्यानी सामे मुकी शकाए एवा सम्रुद भगवान्दासे आपनने आई पाजे, आमाना भिलोनु भारत, राठोर वार्ता, रोम सित्मानी वार्ता, अने गुजरानो अरेलो जेवा ग्रंथो तो अंग्रेजीमा अनुवादित थाई अक्सफ़र्ड युनिवर्शिती सुदी पहिंचा छे, आदिवासी लोकसाहित य उपरांत, भगवान्दास पटेलनु मुल्यवान अने सराहनी कारियतो ए छे, कि तेमने वैदिक, एतियासीक अने धर्म ग्रंथो नो उन्डो अभिहास करी ने सित्तेर हजार वर्ष पुराणा पाशान ओजारो मानव वसाहतो अने चित्र मंडित गुफावो शंशोधी अने एना अधारे, तेवो आ आदिवासी लोक समाज ने तेना जुटवाए गएला हिंदुत्वना हक ने पाछो अपावे छे, आ उपरांत, आदिवासी समाज माँ जे अन्सरद्धा अने डाकन जेवी जे प्रथा छे, ए प्रथा ने ए जड मूड माथी दूर करावे छे, साथे साथे 500 जेटला बाढको ने ए प्राथमिक शाडामा एड्मिशन अपावडावे छे, आ उपरांत, 5000 बाढको ने पोलियोनी रसी मुकावी एमने रोग मुक्त करावे छे, आवा आदिवासी लोक शाहित्यना संशोधक अने सेवा भावी, भगवांदास पटेल नी बह मुखी प्रतिभा अने प्रवरूती थी प्रसन्न थाई, गुजराज सरकार्थी मांडी, जुदी-जुदी अनेक संस्था होए, तेमने विविद प्रकारना एवड आई पाजे, जेमके भाशा सन्मान एवड, राम व्रुक्ष बेनिपूरी जन्मस्ताब्दी, वनवासी कल साहित्य एवड, भिली भाशा साहित्य एवड, साबरकाठा बेस्ट ओथर, बेस्ट टीचर, ट्राइबल लिट्रेचर एंड लेंग्वेज, केरियन शरकार द्वारा तागोर ना नामाय अपातो पहलो तागोर एवड पन एमने प्राप्त थे होजे, अने हमना आज सवराष्ट युनिवर्शिटी ना मेखानी केंदर नो पन प्रथम एवोड भगवांदास ने प्राप्त थे होजे, अवा भगवांदास पासे थी, आदिवासी लोक्षाहित्य विशायक समझ आपने खेडविये, भगवांदास ने विनंति करिये, के ते वो आदिवासी ल जाड़े आपने वाद करिये छे, तो एना अरंभे आदिवासी समाज के वो छे, एनी वाद आपने यहीं करवानी छे, सवुथी पेला आदिवासी समाज ये समतावादी समाज छे, समानतावादी समाज छे, अनि आ समाज में सब विशेशे मात्रु सत्ताक जीवन रितियों मुल्यों आपने जुईशे किये छे एटले जारे समाज में पुत्रा थ्वा पुत्री नो जन्म थाए छे एवा समाए कोई लिंग भेद निये स्पष्ट धर्ष्याव मा आवतों न थी परिणा में पुत्री नो जन्म थाए या पुत्रा नो जन्म थाए तो एज प्रकारे जान्मियों ढोल वगालबा मा आवे छे औने एज प्रकारे मकाई नी गुगरी व्याच्वा मा आवे छे जारे अन्य समाजों मो आ प्रकार नो समान लिग भेदनी भावना आपने जोई शेक्ता न थी पुत्रा ना जन्म थी आपने हर्षित थाई ये शे औने पुत्री आवे तो पत्रों मानी ये शे औने परिणा में एक शोक नो जे वातावन सवाई शे ये आदिवासी समाज मो न थी बीजी बाबात ये शे के उमलायक थता वर अने कन्या पोतानी पसंगी थी लगन करे शे ये मो पित्रों सत्ता समाज ना मुल्यों आपने जोई शेक्ता न थी गणी वक्त ये आपने यू पन जोई शेक्ये शेया के पिता ने आपुआ पड़तु कन्या शोल्क जो वर पासे न होए तो ए कन्या ना पिता ना गेर खीती वाडी ना काम मो जोत्रा है शे अने कन्या शोल्क जितली किम्मत थाई जाये तवा पैसा एक्ठा था है इतले कन्या नो पिता वास्ते गाजते बन्ये नो लगन करावे शे एले आर्थिक रिते जो दरिद्र होए तो पण सहज रिते आ आदिवाशी समाज मों लगन थाई शके शे जे अन्य समाज मों आपने यू करी शेक्ता न थी लगना समय जे बेट सोगादो आप्पामों आवे शे एनो अधिकार स्त्री नो होए शे कंजानो होए शे बहु पत्नित्वानों रिवाज होवाना कार्णे आदिवाशी समाज मों जमिन जायग नी व्याचनी पत्नियों प्रमाने थाए छे आपने जेम पुत्रों प्रमाने थाए हो न थी होतो पन सविशेशे एमना समाज नी एक विशिष्टा ये शे कि गणीवखत ये अण बनाव थाए तो स्त्री अने पुरुष्णे छूटा शेडा लेवानों अने पुनह लगन करवानों समान अधिकार होए शे अने पुनह लगन कर्या पछी पन स्त्री पोता ना पुर्वपती थी थैला संतानों नी देखरेक करवा ये पोता ना मुर्पती ने गेर पन जई शके शे अने रात वासो पन एक गारी शके शे बारक नानू होए तो मोटू करी अने येने उचेरी ने पने आपे शे नवो मुर्वपती आनों विरोध करी शकतो नथी कारण के स्त्री ने समाजे आपेला आ विशेश अधीकारों होए जे गणी उखते येवो पन बने के स्त्री विद्वाथ हा है फिद्वात हया पच्छी बार दिवसे पच्छी इना पिता ने क्यावा मावे कि सोई पाचर दोरो हवे हमारो पूत्र तो रहयो नहीं तो तमारी दिक्री ने लई जवी होई तो लई जई शकोश पच्छी श्त्रीने पुछवा, वे नैंने केहें के मारे अहीं जरहू शे तो ये अहीं रही शक्यज़ाँ अन्य पतिनी संपतिने मले शे पच्छी समाई पसार थाए अन्य पच्छी यहने एम थाए कि मारे आघेरेज भी जो नवपती लावो छे तो ए नवपती ए गेलाई शके छे पण कुटुमने मालेक ए पोते स्तरी होए छे घर्णी स्वामी नी ए होए छे नवपती ने बारको ना उचेर शिवाए कोई विश अधिकारो आपवा मा आवता न थी बीजी बाबा तेवी छे कि गणी वकते नासी जाए आने लगन करवा मा आवे नासी जाए इटले पच्छी समाज इमने शोधी लावे वर अने कञ्ञाने अने पच्छी कञ्ञाना पिता ने यहनों जे दापू आपू पड़े यह आपी दिधा पच्छी इमनों लगन शरू थाए एमने बारको थाए बारको नोए बारको थाए अने त्यार पच्छी इम थाए कि आपने समाज ना नियमों प्रमाणे लगन नथी करियो यह निती नियमों प्रमाणे लगन करवो छे तो नोशी इना पियर मों जाए ने पीठिये आ बाजियों डोसों ठीए बेसे औने बन्ने वाजते गाजते एमना संतानों पूत्रों ने पवत्रों वाजते गाजते एमने लगन करावी पोखी औने पोतानों गुरुफ प्रविश करावे तो आ समाज नी उदारता जे अन्य समाजों मों आ प्रकार नी उदारता आपने जोई शक्ता न थी सौथी विशेश बाबा ते शे के एमना महामार की पाट नो अनुष्ठान थाई शे आ महामार की पाट मों स्त्री गुरूना स्थाने होई शे एवकते अने ए दिवसे जे समग्र सभा गत गंगा होई शे ए गत गंगा मों सवीशे शे स्त्री नो आदेश मानवाँ मों आवे शे कोई पाट धर्म मों स्त्री ने आटली स्वतंतरता आपे लिए आपने जोई शक्ता न थी तो आपरी बाबढत थी आपने समझे शक्कियासे के आ समाज एक समय अत्यारी भलेने ए पित्रों सत्ताक शमाज ओए पर एक वहते आ समाज मात्रों सत्ताक समाज हतो इनी गवाही पूरे शें। तो रॉम सित्मानी वारता मा है सिता अत्य न्यद्ट उजस्वी दिन प्रग्टे ले आपने जोईए इन रो आ आपने जोईए उनौन. और मुद आपने कि राम जो आपन भूल करें तो सिता एनमार्ग दर्शनापे ऌक है और है ईक 활ते उझ बणीं के लक्षमन औने सीता ये बन्ने कुओ घोडता हाता औने बन्ने भुख्या थाया एकली राम वन फल लेवा गया पच्छी ये श्रमी थायो लो एकली थाक थी उंगी गयो साग पानो ओड़ी ने अने पान आवे यो तो ये पान ओड़ी गयो अने राम आवे या तो बन्ने ने अनावरुद जोयो तो राम ने सुन्षे जागयो औने लक्षमन ने माड़वार दोड़या तो सीता जागरित थायो औने खहिए के तू दिरस धर तू एक काम कर तू एक हाथे तारी पाड़ राम एक हाथे तारी पाड़वानो प्रहत्न करे पड़िय की अक्ते घंव काूरुन शीता क्ये से तूं तो एक लाकड़े अग नतीर अक्ते दलाında की और तो एक लाकड़े आग परीचन प्रोपीद जो एक लाकड़े आग नतीонецPie ही तो एक शरी थी कई पर थ्य तो आम आपने जोई शेक्ये से कि आपने शिष्टा ही त्यम जे सिता से अजे जुदी पड़े से सो ती विशेश तो इना व्यक्तित्वन स्विकार करें जोई आदिवाश योई आने परिणा में ए राम ने आओ कई शेक्ये से एना करतो पन भिलोना भारतम द्रवपदीनों जे चरीतर शे ये अत्यांत ओजस्वी रिते आपनी सामियावे शे ये नुँ व्यक्तित्व अत्यांत प्रभावे शे भिलोना भारतम आपने जोई ये तो सविशे शे कुंता अने द्रवपदीना हाथम समग्र राजकारभार अने समग्र सामाजिक जीवन नो वेवार नी बागडोर येमना हाथम है येमना आदिश प्रमाणे पांडव राज करे शे येमना मार्क दर्षन थी ए समग्र समाजम सामाजिक स्थान प्राप्त करे शे एक होखत येव बनिऊ के पांडव ना पिताप पांडव नू मृत्यों थयू अने ये मृत्यों थया पछी येमने कुत्रानों अवतार मले उकारण के बी में द्रवपदीना गुरूनु अपम परिणा में आ कुत्रा नो अवतार मल्यों एनो ख्याल रवपदी ने अने सुभद्रा ने आवें अने एक सुवण्ण थार में 32 प्रकार नो भोजन लई अने आद रवपदी पोता ना जे स्वसूर जे कुत्रा रुपिये शे जे उकडा पर सुता शे त्यों जेने आपवा ज पीमा द्रश्व जुए शे आनी गुशे थे जाए, जाने कएτε शे यो आक ऊत्रो तारो घुठियो खे, तो द्रोफ का पदी कएऩे के घुठियो तो नथी, पन तारो बापो अने मारो शस्रो शे आउ, श्त्री नु जोस्री था, जे सत्य वाधा ने अन्याइसामे प्रति पुस्तक धेनु नाम छे विलो न सामाजिक गीतो। ये सामाजिक गीतो ओमती एक जीवन रिती। कि किषोर किषोर री थाये। इटले सहज रिते गोठिया गोठन करवानो तेमना समाजमों रिवाज छे। गोठियो एकले प्रेमी और गोठने ते प्रेमी का दरेक तरुण ने गोठन होए और दरेक तरुणी ने एक गोठियो होए आ समाजे आपेला समाजे स्विकारे लिए आज जीवन पद्धाते छे एकले जारे कन्या ने कुई नी साथे प्रेम थाए तो ए पोते पोता नी माता ने सहजरी ते ए कई शक्ते न थी। जटक गायो काटी आल ने आया ये माता गूठियों डूंगरे बोली रहो शे ने हूँ गर्मों रही शक्ती न थी एटले तो जल्दी थी गायो काटी आप मारू गीत तो रोरू रोरू जाय ने आया तमक रोटो करी आल ने आया मारू गीत तो गातू गातू एना सुधी पोची गयो छे कित स्वहें गातू गातू जयाby ॐ सुनतर कल दखना छे त्यों सुधी पेशी पोची गयो छे पना तो जल्दी रूटलो करीया यहने मनरोंये मारो जीवरोंये आया यहने मण अने मारो जीव एका कार थई गए वस्य contingent मर हूं ते दी माया सोर हूंने आया निर्जी ते दिवसेज आ माया अमारी चूट शे तो कालीदास्पनाव bran और अर्व Himself आज वात यहां गोठियाना गीतों में सहज रिते आपने जुईशे किये शे ये पशेनों एने जहाए फूर चारे जातिये सबंदों बंधाए अने जातिये सबंदों नोजे अनुभव थाए पड़े पोतानी माता ने कई शके काया क्या तो समाजे आपेली स्वतंतर ताशे अने एक गीत में जे जातिये अनुभव थाए जे जातिये प्रेम थाए जातिये आनन थाए ये आनन नी वात बहुँच सहज रिते पोतानी मातानी करे शें अने एक गीत आप्रमाने शें के गोठियों केरते केरी गई आया केरी पाखर फिरी गई आया, गोठीयों करता होँ करी गई, अने कमदी न्याजूबाझू फरि गई, अने पष्य का यही इसें, के गोडूर। पोता ना भाव ने आ रिते व्यक्त करी शक्ति न थी इन भावनाओने दबाव मावी शें जारें आदिवाशी समाज में एवी बाबतों बनती न थी व्यक्त करी शें अने एना थे बदू उंचंग खल बनी ने पोता नी माता ने एक गीत मों कहये शें कारण के गोठियों आवी रहो शें अने गोठियों आवी रहो होवाना कारणे इननों जे दर्वाजों द्रूजी रहो शें इनने आवान या जड़पनों अहीं सुचंशे व्यंजना रूपे अने एक गीत आरिते व्यक्त थायलू शें के गोठियों आवे जोपो वाजे ने आया जागतियों आई तो हुई जाजे ने आवे गोठियों आवी रहो शें दर्वाजों द्रूजी रहो शें अने हे माता तू जागति होए तो आवे सुई जाजें तो आ स्वतंत्रता आ भावो नू प्रस्पूटन आपने जेने सिष्ट साहित्ये कहिए जे ए सिष्ट साहित्येमा आ रिते स्रीना सहज भावोनू प्रस्पूटन थयलू आपने जोई शेक्तान नती। अने घणिया पदा रम्य द्रश्पूपन प्रकूतिना साहित्यमा आ गोठिया विचेक प्रणाई की तो में आपने जोई शेक्ये छे। एक गीत वसंतनों समय शे अने बन्ने प्रेमी प्रकूतिमा फरी रहे शे। रोहीडों विक्सी रहे शे। अने ए द्रश्य एक गीत मा आरिते जिलायो शे। के रोहीडानों शोगो लरेला काडा मारा जोतो जायेला। रोहीडा नी डारी आपने एनी छाया मा ब्यस्वा माटे गोठिया आमंत्रण आपी रही शे। अने पशी बन्ने जाये शे। अने एनी छाया मा ब्यसे शे। अनि पसी रोहिडा पर केवी असर थाये शें न बवत सरस भेंज न रूपी अई व्यक थाये लूशें अनि ए आहरी तक कैयेशें कि रोहिडानों शोघो कुँ लरेला तो अपु बैठो एतना रोहिडantonें रोहिडानी प्लावय विक्षंद थाया अने वातारवन सुभवासी थाई गयों रोभीरो फूलेनों ए प्रफूली थाई गयों ए खूश थाई गयों तो आज वाद संस्कुरू साही त्यमा अपने जोई शेकिये शें कि नाईका मदीरापी अने अशोक ने चरण प्रहार करे इले अशोक खिलतो पड़े तो प्रहार अने फूलो विक्सित थाई चे अने वातावर अने सुगन थी भरे दे शें तो आवी रम्य कल्पनाओ सहज रिती आवे लिशें कहीं प्रयत्न करवाम आवे नाथी सिष्ट कवियोनी माफाग पन सहज रिती रदैम उद्भयोला भावो आपनी सामियावता आपनी जोई शे पन फक्त अहीं प्रयम्य जवात न थी पन गोठियाना मंगल तरफ मंगल भावनाओनी वात पन आपनी जोई शेकिये शे गोठियाने कुतरू करड़े उचे अने परिनामे यह दवा खाने लई जवो शे पन पासे पैसा न थी तो यह नी माता ने कहे शें के कुतरा नो खात तेलो ना जिवे आया लेओ लेओ गोठियो दवा खोने आया कुतरू करड़े उचे एकले जिवी शक्षे नहीं एकले आपने तातकालीक यह दवा खाने लई जवो पर से अने पैसा नथी तो यह कहे शे के घरावारो टूपियो होनी ने आया होनी ने आया लेओ लेओ आपने शोनी ना गेर जाईने खंडी भारिये पण एने आपने दवा तो आपने करावीज परशेह माता माटे तु जल्दी जट कर आपने दवा खाना बेगो करिये तो आप मंगल भावना आपने आ गोठिया विचेक प्रणाई गीतों मोपन जोई शेकिये शे बिजी आदिवासी समाध में लगबग लगन नथी थातों कारण के एक अज गोत्र ना गोठिया गोठन थाई शके शे पन एक अज गोत्र ना लगन थाई शकतों नथी लगन मीजा गोत्र मोँ करवाव पड़ता होई शे और बहार गाम करवाव पड़ता होई शे और गोठियों ग प्रेम थाये शे एनि साथे लगन थाई शक्तों न थी अने लगन समय छोड़ी देव पड़े शे एक लगन ए आदिवाशी समाज में दुखनू कारण बने शे जे अन्य समाज में ए प्रकारणी परिस्तितियों न थी पड़े आ बाबतों सामाजीक बाबतों थी जुद्धी पड़ती आपने जुई शे किये शे जनी साथे प्रेम थावे ने छोड़ी देवानों जारी लगननों समय था है त्यारे ए छोड़ी देव पड़े तो ए नी विदना केवी शे ए आ प्रेमी का जुओ अहीं सवीशे शे स्त्रीज मुखर शे स्त्रीज पोताना पावनों प् कुमारोला गोठा अर्दी पीठी रोवरावे हला गोठा अर्दी पीठी येले पीठी ना चड़िये तो आपने कुमारों घरांए तो पन पीठी चड़े से तो आपने ढ़ावे से पाका पीडिया विना कुमारोला गोठा कुमारोला गोठा पाकु पीडियू रोवरावे हैला गोठा पाकु पीरियो पानेतर, पानेतर विना कुमारा शिये, पन पानेतर प्यरिये से पने आपने रडावे से अनि पसी तो आँ सोडी देवो पर शा गोठियाने, अनि नक्की करेल होए से कि आपने छूटो पर ये रडवान कोई कारण नथी, पन एवो थाई शक्तो नथी, अनि एक गीत में आह्री ते व्यक्त पोठाना भावो गोठियों व्यक्त करे से, अनि एट रडई से से त्यारे, इंने जीरस बना होता आ कर्या कहे से, के नार हो एम केतो ला वेरे वेरे हैना रोएला आई बाना हम खाता ला वेरे वेरे हैना रोएला तु केतो हो तो के आपने अलग पड़ी शोटले नहीं रडिये पड़ तु आ वेरे वेरे शामाटे रडि रहो छे जजणिया जोरा मोरिया हैना रोएला आ ज़े या जोड महें हे मारा मोर तुझ शामाटे रडी रहैं तो रामनीजे वेदना चेया पहाड़े परवते, सिता करें भार पूसी वेदना जनी शेर कषिये प्रेम करें है यह गोठिया ने Lynnthay जती आपकें, जोईता कें पण गोठन इच्छे शे के पोतानों प्रेमी दूखी न थाए अनि परिणामे ये बीजी गोठन ने स्वापे शे के जेथी इना प्रेम में ए पोते पाशो खुवाए तो ये कई दी ते स्वापे शे गीत नी भात पण अई थती आपने जोई शेकिये शे तो ये कहेश है कि इडर जाए तो इडर पर के लेके केरी तो ये आलियो मारो दोस लेके केरी इडर जाए तो आखू इडर शहेर प्रकाशित थाई जाए येवो आ मारो गोठी यो तने आपूशू अनि हवे तु येने साचव जे अनि हवे तु येने साचव जे अनि पशी तो लगन थाए शे लगन थाए शे इडर इनी माता ने कहे शे के नहीं लेवो होनू होरमो ने आया घोठी यो सवरी मो साई जे ने आया नहीं लेवो बट बेरूरों ने आया घोठी यो सवरी मो साई जे ने आया ही माता मारे तारो सोनों और सुर्मों कञ्यादान मों नथी लेऊ। मारे तारो बट बेरूड़ पन नथी जोईतों पन एक वखते लगनम मंदप मों आमारो गोठियों आवे और वाठकी जवा उजवर मूखने हूँ जोव। बस इतलीज मारी भावना चे और आमारी भावना थाई शक्षियों और पछे तो छेल लगन तो थाई जाई छें और पोता ना प्रेमी ने छेल लिए संदेश आपे छें। क८्या घुठियों और दिलिए स्गे लिए संदेश तो फिंड़े लिए। अने पसे कहे शें के डगरा रो है जारो रो है मोटो मोटो रूखरो उब्रावी और गोठिया हो रो रहे जें आपने अलग थाई शू एटले जेनी शाक्षी है आपने प्रेम करयो हतो ये पत्थरों पर रढ़ सें अने जेनी चाय मोँ आपने आप बेठा हाता ये निरस थाईलो जाड जोखरो पन रडशे पन हवे तुँ जह होए तिवा तुक्षेम कुशर रजे अने पसी तो लगन थाई शें लगन शंकानों जीवन शें कार्मी मजूरीनों जीवन शें गोर इंत्रणानों जीवन शें अने परिणा में आ गोठन नी ये परिस्ति सर जाई शें एग गीतमों आ रितिव्यक थाईली आपने जोई शक्यें शें कि एरादवारी गोर्मली नेतुरी रवायो गुमें गुमेहेली नेतुरी महिं मनता गुमत फिरे जेवी परिस्तिति आ गोठनी थाई जाई शें जिम रवायो घुमे ए मेरा मों गुमी रही रही शें एने कोई चेन पर तो नथी पणि एक वखते केवी हती आ गोठन एनी भाद पणी कहेशे के हरी या हरखी पातरी ली न्यतूरी रवायो गुमे एम गुमेहेली न्यतूरी अगनी बांजी आग त्रीक्ष्ण नी रड़ैस परशी अती इवी गोठनी परिश्दी ती अत्यारे आ रवायो गुमे एम एक गुमी रही शें अनि अन्ते एने पोता निया सास्री मो फावतों नती तो ए पोती छिल्यो संदेशों मुखले जें के मौई पर्णावी दुरा देश जरू को मेली देजेला एंड जरू के ने जरू के पाची आऊला मने दुर देश पर्णावी दिजे पड़ हे मारा गोठिया हे मारा प्रेमी तो एक दर्पन मुकी देजे के ए दर्पन पर परता परावर्तित प्रकाशनी साथे ने साथे हूँ पाची आऊ अने तने मलूम अने तारा मै बनी जओ तो इस आरी ते आ गोठिया नो गीतो अत्यन रदेश पर शीरी ते आपने सामे आवेशे जे अन्य समाजो मौया अन्य साहित के मौन नथी हस्तू एटले संधार